हेलो दोस्तों, तो कैसे हैं आप लोग? I hope कि आप लोग अच्छा होंगे। दोस्तों आज हम लोग पढ़ेंगे class 10th का vvi objective question, जो godhuli यानी हिंदी किताब का जो vvi objective question है वो पढ़ेंगे। देखिए पहला चैप्टर में क्या है, पहला चैप्टर है bheemrav Ambedkar। ये चैप्टर का नाम है क्या कि bheemrav Ambedkar। इसका लेखक कौन है, तो इसका लेखक भी जान लेते हैं। यहाँ पर देखिए bheemrav Ambedkar श्री विभाजन और जाति प्रथा चैप्टर का नाम है। ये कौन सा यानी गद्य है, तो निबंध है। तो देखिए इसमें क्या करना है, मैं आप लोगों को vvi objective question बताएंगे जो कि हर एक बार एग्जामिनेशन में यानी पूछा जाता है, बोर्ड के एग्जामिनेशन में। देखिए हमारे पास यहाँ पर, यहाँ पर बुक और यहाँ पर देखिए बोर्ड, यानी बोर्ड का जो पेपर है वो 2000 कितना है, 2021 का है। इसमें लगभग पूरे 100 objective question पूछे गए हैं, यानी पिछले बार इसमें लगभग 100 objective question पूछे गए हैं, वो दिखा देते हैं। यहाँ पर देखो, देखिए यहाँ पर पूरे 100 नंबर का objective question पूछे गए हैं। और हम आप लोगों को ये बता देते हैं कि अगर आप, आप लोग ये जो किताब है इसका जो पूरा चैप्टर पढ़ लीजिएगा तो इतना मैं गारंटी के साथ कह रहा हूँ कि 100 में 100 नंबर तो ज़रूर है, यानी ऑब्जेक्टिव में आपको आएगा ही। तो चलिए क्या करते हैं, इसका जो पहला चैप्टर है bheemrav Ambedkar, उसका objective question स्टार्ट करते हैं। अब दोस्तों देखिए objective question, यहाँ पर objective question हम एक चैप्टर से मात्र आपको 15 ऑब्जेक्टिव बताएंगे। इस वीडियो में हम 15 ऑब्जेक्टिव एक चैप्टर से बताएंगे, और वो भी vvi objective question जो हमने किताब से ऐसा ऐसा vvi objective question चुने हैं जो एग्जामिनेशन में पूछे जाते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर देखिए पहला क्वेश्चन में क्या कह रहा है, पहला में यहाँ पर कह रहा है कि shram vibhajan aur jaati pratha गद्य की कौन सी विद-, यानी विद्या है, तो ये निबंध है। ये क्या है, तो निबंध है। दूसरा में क्या कह रहा है, shram vibhajan aur jaati pratha के लेखक कौन है, तो bheemrav Ambedkar है, ठीक है। और तीसरा में क्या कह रहा है, डॉक्टर अंबेडकर के पिता का क्या नाम, नाम था, तो इसमें रामजी सकपाल। क्या नाम था, रामजी सकपाल। अब आते हैं चौथा नंबर क्वेश्चन में, तो चौथा में क्या कह रहा है, bheemrav Ambedkar का जन्म कब हुआ था। देखिए इसका जन्म 14 अप्रैल 1891 में महू मध्य प्रदेश में दलित परिवार में हुआ था। अब देखिए यहाँ पर ये जो श्रम, यहाँ पर 5 नंबर क्वेश्चन है, shram vibhajan aur jaati pratha पाठ अंबेडकर के किस यानी किस भाषण का हिंदी रूपांतर है, तो देखिए एनिहिलेशन ऑफ कास्ट यानी एनिहिलेशन ऑफ कास्ट भाषण है। तो देखिए इसका जो है इसका हिंदी रूपांतर यानी किसने की, किया था, तो इसका ललई सिंह यादव ने हिंदी में इसको ट्रांसलेट किया था। तो चलिए अब आते हैं छठा नंबर क्वेश्चन में। छठा में क्या कर रहा है, जाति यानी जाति पाति तोड़क मंडल भाषण लाहौर में कब हुआ था? तो देखिए ये 1936 में हुआ था। कब हुआ था? तो 1936 में। अब आते हैं सेवन नंबर क्वेश्चन में। तो देखिए सात नंबर क्वेश्चन में क्या कर रहा है यहाँ पर कि डॉक्टर अंबेडकर का वाङ्मय में हिंदी के कितने खंडों में प्रकाशित हो चुका है? तो ये कितना खंडों में हुआ था? इक्कीस खंडों में हो चुका है। तो देखिए दोस्तों, आप लोगों का एग्जाम यानी सत्रह फरवरी से होगा, तो इसीलिए हम यानी कि objective question आप लोगों के सामने यानी पेश कर दिए हैं। तो देखिए आठ नंबर objective question में क्या है कि आठ नंबर में कह रहा है लेखक की दृष्टि में आदर्श समाज कैसा हो यानी होना चाहिए। देखिए इसमें बोल रहा है लेखक की दृष्टि में और समाज कैसा होना चाहिए, आदर्श है तो यानी कि और समाज कैसा होना चाहिए। तो इसमें कह रहा है आंसर में कि जी यानी कि जिसमें स्वतंत्रता एवं यानी स्वतंत्रता, समानता और भ्रातृत्व का भाव हो। ये क्या है? भ्रातृत्व का भाव हो। अब आते हैं नाइन यानी नौवां क्वेश्चन में लेखक बे, बेरोजगारी का प्रमुख प्रत्यक्ष कारण यानी किसे मानते हैं? तो ये जाति प्रथा को मानते हैं। समझ गए। अब दस नंबर objective question में क्या कर रहा है, अंबेडकर के चिंतन एवं रचनात्मकता के लिए प्रेरक व्यक्ति थे। तो इसमें क्या है कि बुद्ध, कबीर, ज्योति फुले सभी थे। ये जो तीनों ये थे इसमें यानी किसके प्रेरक थे। तो आप आते हैं ग्यारह नंबर objective question में। ग्यारह में क्या कह रहा है कि अंबेडकर की दृष्टि में भाईचारे का वास्तविक रूप कैसा होता है? तो इसमें बोल रहा है दूध और दूध और पानी के मिश्रण की तरह। क्या है कि दूध और पानी के मिश्रण की तरह। अब बारह नंबर objective question में आते हैं। तो अब आते हैं बारह नंबर क्वेश्चन में। यहाँ पर बोल रहा है भारतीय संविधान के निर्माण निर्माण में महत्वपूर्ण भूमिका किसकी है? तो यहाँ डॉक्टर यानी भीमराव अंबेडकर का इसमें बहुत ही महत्वपूर्ण भूमिका है। अब आते हैं तेरह नंबर objective question में, सभ्य समाज की आवश्यकता आवश्यकता क्या है? यानी सभ्य समाज की आवश्यकता क्या है? तो श्रम विभाजन है। क्या है? तो श्रम विभाजन है। अब आते हैं यहाँ पर चौदह नंबर objective question में। इसमें कह रहा है डॉक्टर bheemrav Ambedkar का जन्म कहाँ हुआ था? तो ये महू मध्य प्रदेश में हुआ था। ये हम बोल दिए थे पहले भी, तो ये महू मध्य प्रदेश में हुआ था। अब क्या है इसमें, यहाँ पंद्रह नंबर objective question में लास्ट है। यहाँ पर देखिए, डॉक्टर bheemrav Ambedkar की दृ-, यानी मृत्यु कब हुई? तो डॉक्टर bheemrav Ambedkar की मृत्यु उन्नीस सौ छप्पन ईस्वी में कहाँ, दिल्ली में हो गई थी। तो दोस्तों I hope कि ये objective question आप लोगों को अच्छा लगा होगा, और अगर आप समझ में आया होगा तो हमें कमेंट में ज़रूर बताइएगा, और ये वीडियो आपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा, और वीडियो अगर अच्छा लगा होगा तो इसको लाइक कर दीजिएगा। तो चलिए आज तक के लिए इतना ही रहने देते हैं, मिलते हैं किसी यानी कि अगले टॉपिक के साथ। दूसरा टॉपिक है हिंदी का, उसमें तब तक के लिए रहने देते हैं।